आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, स्टडी Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी मुझे कुछ बच्चों ने ये खबर भेजी, यार मैं इस पे बहुत टाइम से लेक्चर करने वाला था, पर मैंने सोचा चला यार जो चल रहा है अभी चलने दो। लेकिन अब दोस्तों एक्शन शुरू हो गया, बहुत पहले से एक्शन है, आज से एक्शन नहीं हो रहा है। तो क्या है, बहुत लोग बता नहीं पा रहे, समझा नहीं पा रहे, मैं आपको एक एक तरीके से स्टेप बाय स्टेप समझा दूँगा। एक्चुअली जैसे अनुपम मित्तल ने बोला है कि Darkest डे है इंटरनेट का, उन्होंने ट्वीट किया और बहुत सारे जो स्टार्टअप्स की हम देखिए क्या है ना, पहली बात तो यह है कि ये होना ही है, आप मान के चलो। कैसे होना अभी मैं बताऊँगा। हुआ क्या है देखो, मैं आपको शुरू से समझाता हूँ, लेकिन उससे पहले भैया ऐप से रिलेटेड मामला है। हमारा शानदार कोर्स सुपर एक्सप्रेशन, अगर आप ना नहीं कह पाते हो, अगर आपकी वॉइस नहीं जो सुनी नहीं जाती है, अगर आप पॉजिटिव वे में मैनिपुलेट करना चाहते हो, तो शानदार कोर्स तीन सौ रुपए का साइकोलॉजिस्ट मयूरिका दास इसको आपको पढ़ाएँगी। तो भाई देखो अभी क्या है, आपकी एक ऐप है, जैसे स्टडी Glows की एक ऐप है, एक ऐप है, और आपको पता है जो एंड्रॉइड है, है ना, एंड्रॉइड है हमारी play स्टोर, ठीक है। जिनके पास एप्पल का फोन है वो आईओएस है, उनका अपना स्टोर है, play स्टोर जैसा उनका अपना आईओएस है। अभी उसको छोड़िए आप, मेन एंड्रॉइड, क्योंकि मैक्सिमम लोगों के पास एंड्रॉइड है, तो वो सारी की सारी ऐप्स play स्टोर से डाउनलोड करते हैं, ठीक है। अब बहुत ध्यान से सुनो, जितने भी बड़े स्टार्टअप्स हैं वो सब टेक, सब टेक पे चल रहे हैं, सबकी ऐप है, startup ऐप पे ही चल रहे हैं, राइट। अब अगर एक दिन गूगल कहता है, Google play, play store Google का प्रोडक्ट है, एक दिन सुबह उठ के गूगल बोला अरे भैया चलो इन सबको, इन सबकी बैंड बजाना शुरू करते हैं, तो अब उसने सबकी बैंड बजानी शुरू कर दिया। बड़े बड़े apps, Shaadi dot com, ninety nine acres, Bharat matrimony, बड़े बड़े ऐप्स जो आज बिलियन डॉलर की जिनकी वैल्यूएशन है, एक दिन के अंदर खत्म कर दिया। खत्म इन द सेंस कि उनको डीलिस्ट कर दिया। अब मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि इनका धंधा ऐप से चलता है, मैक्सिमम ऐप से ही ट्रैक्शन आता है, ठीक है, हैंडी होती है ना ऐप। तो इन आप ये समझिए कि इसको हटा दिया, डीलिस्ट मतलब ऐप को गूगल play स्टोर से हटा दिया। क्यों हटा दिया समझो, जैसे मैं हूँ स्टडी Glows, अब मैं क्या करता हूँ, मेरे अपने कोर्सेज है, मेरी जो ऐप है वो किस पे है, play स्टोर पे। अब मेरी ऐप play स्टोर पे है, मेरा जैसे सुपर एक्सप्रेशन का ही कोर्स है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का कोर्स है। आप आए, आपने इस कोर्स को खरीदा, आपने इस तीन सौ रुपए के कोर्स को खरीदा। अब आपने जब ये कोर्स को खरीदा तो आपने पैसा दिया, वो पैसा किसके पास गया, मेरे पास आ गया। और जो पेमेंट गेटवे है ना, जैसे रेजर पे हो गया या जो बिलिंग सिस्टम है, जो आप जो ये जैसे मेरे, मैंने तो खाली ऐप बनाई है, लेकिन मुझे एक पेमेंट गेटवे लगाना पड़ता है। मतलब एक तरीके से जो पेमेंट को, जो पेमेंट को रिसीव करेगा और आगे तक पहुंचाएगा, समझ रहे हो।
तो वो पेमेंट गेटवे जैसे रेजर पे हो सकता है, सीसी एवेन्यू, कुछ भी हो सकता है, आजकल बहुत सारे आ गए। मस्त, उसको दो परसेंट चला गया, हमको आ गया पैसा, बढ़िया है। सरकार को हमने 18 परसेंट जीएसटी दे दिया इसी पे ही, उसके बाद 30 परसेंट टैक्स दे दिया, ठीक है। अब गूगल को क्या मिल रहा है इसमें? ठेंगा। गूगल अपनी सर्विसेज दे रहा है, मेरी ऐप है, पैसा मुझे आ रहा है, दूसरे पेमेंट गेटवेज को जा रहा है, गूगल को कुछ नहीं मिल रहा है। तो गूगल ने मतलब बहुत हुआ सम्मान, अब से तुम हमारा गूगल पेमेंट सिस्टम जीबीपीएस, ठीक है, गूगल बिलिंग पेमेंट सिस्टम, आज से ये तुम यूज करोगे। अब इसके तहत क्या है, वन मिलियन डॉलर, अगर आपका आठ करोड़ का बिजनेस है तो आपको गूगल को सीधा तीस परसेंट देना पड़ेगा। मतलब आठ करोड़ जो आपकी सेल हो रही है ऐप के थ्रू, जो प्ले स्टोर पे है, आठ करोड़ में से तीस परसेंट, ढाई करोड़ गूगल को जाएगा, साढ़े पांच करोड़ बचेंगे। अट्ठारह परसेंट जीएसटी लगता है, तीस परसेंट आप मान लो क्या टैक्स, प्लस तीस परसेंट गूगल का। अबे बचा ही क्या हम लोगों को, बर्बाद हो गए हम। बंद करो स्टार्टअप, चलो पकौड़ी बेचते हैं या फिर बढ़िया सा ठेला लगाते हैं, यही होगा। टेक तो बर्बाद हो गया ना। साठ परसेंट प्लस अट्ठारह, सेवेंटी एट परसेंट तो ऐसे ही चला गया, तो बचा गया क्या? तंबूरा। अब सुनो, ये तो बात हुई उनका जिनका आठ करोड़ का बिजनेस है। अब अगर मान लो कि आपका आठ करोड़ का बिजनेस नहीं है तो क्या? तो गूगल आपको पंद्रह करोड़, पंद्रह percent, fifteen percent, fifteen percent जो आपकी सेल पे चार्ज करेगा, पंद्रह परसेंट आपकी सेल पे लगाएगा अगर आपका आठ करोड़ का बिजनेस नहीं है। प्लस एक परसेंट वो टीडीएस काटेगा, प्लस वन परसेंट, चलिए थोड़ा सा इश्यू आ गया था, कोई बात नहीं, तो प्लस वन परसेंट टीडीएस से कटेगा, ठीक है। तो आपको सोलह परसेंट देना है, sixteen percent, you have to give sixteen percent. लेकिन वो तब होगा जब आप अपना पैन कार्ड देते हो। अगर पैन कार्ड नहीं देते हो तो बीस परसेंट आपको देना है। आप, आपके लिए समराइज कर देता हूं, अगर आपका आठ करोड़ का बिजनेस नहीं है और अगर आपने पैन कार्ड दे दिया, मान लीजिए आपका एक करोड़ का बिजनेस है, आपने पैन कार्ड दे दिया, सोलह परसेंट कटेंगे, पैन कार्ड नहीं दिया बीस परसेंट कटेंगे, ठीक है। यह तब है जब आपका आठ करोड़ कम का बिजनेस है। अब अगर आठ करोड़ या उससे ज्यादा का बिजनेस है तो सीधा तीस परसेंट कटेगा, इतना मान के चलो। सेकेंड पॉइंट, मान लीजिए कि अब जैसे अभी ऐसा नहीं है कि गूगल पे सिस्टम नहीं है, एक और जैसे अल्टरनेटिव सिस्टम भी दिए हैं। जैसे मान लीजिए कि जब आप स्टडी Glows पर्सनालिटी डेवलपमेंट पे जाएंगे तो आपको दो ऑप्शन आएंगे, अब इन दो ऑप्शन में या तो आपके पास या गूगल पे का रहेगा, गूगल बिलिंग सिस्टम का रहेगा, गूगल पे बोल रहा हूं, और नीचे जो अल्टरनेटिव पेमेंट गेटवे रहेगा जिसमें मान लीजिए रेजर पे ही है, आपने उस पर पेमेंट कर दिया, उसमें भी आपके 11 परसेंट आपको गूगल को देने पड़ेंगे। यानी कि आपको मिनिमम 11 परसेंट तो गूगल को देने ही देने हैं, मरी से मरी हालत में, ठीक है। तो एक तरीके से आपके बिजनेस का अच्छा खासा अमाउंट गूगल लेगा। अब इस पे बहुत बवाल उठा है क्योंकि गूगल ने इसको डीलिस्ट करना शुरू कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने मामला गया, सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि भैया देखो जो तुम कर रहे हो वो ठीक कर रहे हो, क्योंकि यहां पे गूगल ने बहुत टाइम दिया था, नहीं माने, हो गया। अमेरिका में ऑलरेडी चलता है, अमेरिका में गूगल बहुत पहले से ये चार्ज कर रहा है, ठीक है। हमारे यहां भी हुआ है, गूगल अपनी सर्विसेज दे रहा है, वो पैसा लेगा। अब इसमें पहली बात तो यह है कि इसमें चिल्लम चिल्ली करने की कोई बात है नहीं। क्यों नहीं है भाई? वो गूगल की अथॉरिटी है। मेरी वाइफ मुझसे यही कह रही थी, जो राशि से, जो मेरी वाइफ है राशि, जो को फाउंडर भी स्टडी Glows की, मेरा भी उनसे बहुत बहस हो गया था कि ये तो बेकार है, ये बहुत ही गड़बड़ है। उन्होंने बहुत अच्छी बात बताई थी, भाई हम चाइना चाइना इतना चिल्लाते हैं, ठीक है, चाइना का सब कुछ अपना है, वो बहुत पहले ही समझ गया था। चाइना ने सब कुछ अपना बना रखा है, एवरीथिंग। उनका यूट्यूब अपना है, उनका गूगल अपना है, वो बाहर की कंपनियों से बिल्कुल विश्वास नहीं करता। अब यहां पे अनुपम मित्तल बोल रहे हैं डिजिटल ईस्ट इंडिया कंपनी, तो भाई क्यों भारत का प्ले स्टोर नहीं है? आप अगर अमेरिका की कंपनी पे डिपेंड कर रहोगे तो आज नहीं तो कल हम हम उन पे डिपेंडेंट हैं। आपको पता है ये बात कितनी डेंजरस है। चाइना डिपेंडेंट नहीं है, चाइना का सब कुछ खुद का है। हम पूरी तरीके से अमेरिका पे, अमेरिका के प्रोडक्ट पे डिपेंडेंट है, गूगल पे डिपेंडेंट है। कल को गूगल पे आप एक एक सर्च कर रहे हो, मान लो कि आप गूगल पे सर्च कर रहे हो, कल को उस पर वो पैसा लगाने लगे, फिर आप क्या कर लोगे? आप कुछ नहीं कर सकते। तो वही बता रहे हैं कि डिपेंडेंसी हमको कम करनी, हमको खुद का बनाना है। खुद का जब तक नहीं बनाएंगे तब तक यही होगा। गूगल पैसा चार्ज कभी भी, फेसबुक पैसा, व्हाट्सएप, कोई भी कभी भी पैसा चार्ज कर सकता है। हम अमेरिका पे ऊपर डिपेंडेंट हैं और इसको हमको हर हाल में हटाना है। अनुपम मित्तल ने लगान की बात की तो उसको कम करना ही पड़ेगा। शार्क टैंक में आए तो कोई लाए ना प्ले स्टोर जैसा प्रोडक्ट। सात से आठ लाख इंडियंस जो है वो बाहर नौकरी करने चले जाते हैं, जो हमारी क्रीम है वो बाहर चली जाती है। जैसे अश्नीर ग्रोवर ने बोला था कि this is not something to be proud of, इसको पे हमको कोई गर्व नहीं करना चाहिए कि बाहर पे जो बैठे शीर्ष पे बैठे हुए हैं वो भारत के लोग हैं। यह हमारे लिए चिंता की बात है कि भारत के इतने टैलेंटेड लोग बाहर जा रहे हैं। सुंदर पिचाई भारत के हैं जो गूगल के समय सीईओ हैं। आप समझ रहे हैं इस बात को? और इसमें हमारी गलती है, कहीं ना कहीं हमारी सरकार को ऐसी पॉलिसी, एजुकेशन सिस्टम ऐसा करना होगा। मैं तो बोलता हूं भाई आपको startup पे टैक्स कम करना पड़ेगा, बहुत टैक्स है।
है ना? और बिजनेस ऐसे ही बढ़ता है। चाइना में, अमेरिका में टैक्स स्ट्रक्चर अलग तरीके के हैं। अमेरिका में ज्यादा है नो डाउट टैक्स, बट वहां पे सिस्टम ही अलग है। तो ये गूगल की पॉलिसी है और आपकी ऐप भी अगर गूगल पे है तो कभी भी डीलिस्ट हो सकती है, ये मान के चलिए। अगर गूगल अपना डिसीजन रिवर्स कर देता है तब अलग बात है, क्योंकि इसमें बहुत बवाल होगा नो डाउट, बट आपकी ऐप, जिनकी भी ऐप प्ले स्टोर पे है, कभी भी डिलिस्ट हो सकती है और नए जो लोग ऐप ऑनबोर्ड करना चाहते हैं उनके लिए भी मुश्किल हो सकती है। तो एक चीज समझिए, इंक्लूडिंग my app, है ना, इसमें आपका कंसोल होगा, कंसोल, ठीक है। अगर मान लो कि आपका कंबाइंड कंसोल है, कभी भी ऐप जब आप लिस्ट करते हो तो आपको कंसोल खरीदना पड़ता है। तो कई बार एक ही कंसोल से, क्योंकि आजकल थर्ड पार्टी प्रोवाइडर बहुत सारे आ गए हैं, ठीक है, तो एक ही कंसोल से बहुत सारी ऐप जो है वो लिस्ट होती है। तो सबसे पहले अपना कंसोल सिंगल कर लो। जैसे मान लो कि एक कंसोल से 100 या 200 ऐप, उनमें से एक आपकी भी ऐप है, अब इनका कंबाइंड धंधा 8 करोड़ का है, तो अगर गूगल इस कंसोल को डीलिस्ट करता है, वो कंसोल पे हमला करेगा तो सारी 200 ऐप उड़ेंगी। इसी को तो डिलिस्ट करेगा ना, इसी को हटाएगा, तो सारी की सारी ऐप उड़ेंगी। तो सबसे पहले इसको सिंगल कर लो, अपने आप पे ही कर लो, खुद का कंसोल ले लो। क्या इसका तरीका है बचने का? भाई देखो, एपीके फाइल बहुत सारे है कि खाली ऐप, एक काम करो, एक ऐप बना दो, उस पर पेमेंट मत करवाओ, है ना, उस पर खाली लिंक डलवा दो और वो लिंक कहीं और रीडायरेक्ट कर दे। लेकिन गूगल स्मार्ट है, इन सबको भी ट्रैक कर रहा है। तो कुछ ना कुछ हमको सोचना पड़ेगा और गूगल को भी सोचना पड़ेगा, क्योंकि भारत एक इमर्जिंग मार्केट है और ये अच्छी बात तो वैसे नहीं है, ठीक है। गूगल ने बोला कि हमने इतना टाइम दिया, अभी तक इंडियंस जो हैं, इंडियन startup जो है, उन्होंने नहीं कुछ किया, तो इसमें हम क्या करें। लेकिन ये बहुत ज्यादा पैसा है दोस्तों, बहुत, it is बहुत ज्यादा पैसा है ये। आप अमेरिका को छोड़िए, वहां की लाइफस्टाइल अलग है, वहां की अर्निंग्स अलग है, है ना, वहां की पर कैपिटा इनकम अलग है। हम अभी इमर्जिंग मार्केट है, तो ये बहुत हद से ज्यादा पैसा है, startup डूब जाएंगे, वैसे ही फंडिंग की कमी रहती है और इसका फिर अर्थव्यवस्था पे सीधा असर आएगा। तो कुछ ना कुछ सरकार को इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए। ये एक चिंता करने वाली, क्योंकि मुझे भी अभी तक लग रहा था कि चलो ठीक है, लेकिन अब देखा, हालांकि पहले भी ऐप छोड़ रही थी, ऐसा नहीं है, ठीक है, मुझे भी मैसेज आता ही रहता है गूगल से, मेल आती रहती है, लेकिन मैंने कहा चलो जो होगा देखा जाएगा, है ना, क्योंकि मेरे पास सेकेंडरी प्लान है। आ, लेकिन अब एकदम से देखिए बड़े बड़े कंपनीज की उड़ना शुरू होगी तो वो कुछ नहीं दिखेगा। तो अगर आपकी ऐप है तो आप भी कुछ, कुछ सोचिए, कुछ सेकेंडरी प्लान रखिए, वरना कभी भी किसी की भी ऐप उड़ सकती है, मान के चलिए आप, है ना। तो बस वो डिपेंड करता है। अब अगर कुछ एक्शन हो जाता है या कुछ डिसीजन रिवर्स हो जाता है तो ठीक है, क्योंकि 15% चलो 1 2 3% भी मान सकते हैं, बहुत ज्यादा है यार 15% या 30% या 20%। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.